सौभाग्य से जो प्राप्त होता है उसे सात पीढ़ी भोगती है, लेकिन जो छीन कर हासिल किया जाता है उसे सात पीढ़ी भुगतती है। राधे राधे। sharmaji ki kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। इस धरती पर जिसने भी जन्म लिया है उसे एक ना एक दिन मरना अवश्य है, क्योंकि मृत्यु जीवन का सबसे बड़ा सत्य है। लेकिन ये किसी को नहीं पता कि मृत्यु कब होगी, कैसे होगी। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि मृत्यु आने से पहले कई संकेत देती है। इसका वर्णन ज्योतिष शास्त्रों में भी किया गया है। यदि किसी को भी ऐसे संकेत मिले तो समझ लेना उनके जीवन का अंत होने वाला है। शिव पुराण में बताया गया है कि मृत्यु के कुछ महीनों पहले व्यक्ति की जीभ उचित तरह से काम करना बंद कर देती है, उसे भोजन का सही स्वाद नहीं मिलता और बोलने में भी परेशानी आने लगती है। जब कोई व्यक्ति चंद्रमा, सूर्य और अग्नि के प्रकाश को देखने में असमर्थता महसूस करने लगे तो ये संकेत हैं कि जीवन के बस कुछ ही क्षण बचे हैं। कहा जाता है कि मृत्यु के करीब आने पर व्यक्ति को चांद, सूरज सामान्य नजर नहीं आते। शिव पुराण में भगवान शिव के मुताबिक जब व्यक्ति के तन का रंग हल्का पीला पड़ने लगे या सफ़ेद, तो यह इस ओर इशारा करता है कि व्यक्ति की मौत नज़दीक है। आपकी परछाई आपको नहीं दिख रही है तो यह भी मृत्यु करीब आने का संकेत है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार अधिक आयु वाले व्यक्ति को जब अपनी छाया धड़ रहित दिखाई देने लगे तो वह उस व्यक्ति की मौत बहुत जल्द होने वाली होती है, यह संकेत होता है। ज्योतिष के अनुसार जिस इंसान को मुंह, जीभ, आंखें, कान और नाक पत्थर के समान महसूस होने लगे तो उस व्यक्ति को समझ जाना चाहिए कि मौत मेरे नज़दीक आने वाली है। तो ये कुछ संकेत मैंने आपको बताए हैं। अगर किसी को ऐसा लगे तो उसे समझ जाना चाहिए कि उसकी मृत्यु निकट है। तो पहले ध्यान से वीडियो सुनिए, देखिए, उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।